हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Pragya Education Society पे। दोस्तों, आज मैं Class-10th हिंदी की किताब से जो एक महत्वपूर्ण चैप्टर है श्रम विभाजन और जाति प्रथा, उसके 30 महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आई हूँ। ये सारे प्रश्न वस्तुनिष्ठ प्रश्न उत्तर हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो इसी के साथ। पहला प्रश्न है, श्रम विभाजन और जाति प्रथा के लेखक कौन है? श्रम विभाजन और जाति प्रथा के लेखक कौन है? डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर, महात्मा गांधी या डॉक्टर संपूर्णानंद। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी बाबा साहब भीमराव अंबेडकर। ये श्रम विभाजन और जाति प्रथा शीर्षक से जो कहानी है आपकी किताब में, उसके लेखक हैं बाबा साहब भीमराव अंबेडकर। दूसरा प्रश्न है, डॉक्टर अंबेडकर के पिता का नाम क्या था? डॉक्टर अंबेडकर के पिता का नाम क्या था? ऑप्शन है रामदेव सकपाल, राम जी सकपाल, राम किशुन सकपाल या राधे राम सकपाल। इनमें से क्या होगा आंसर? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो थे उनके पिता का नाम पूछा गया है, तो उनके पिता का नाम राम जी सकपाल, यानी आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, राम जी सकपाल जो थे वो डॉक्टर अंबेडकर के पिता थे। तीसरा प्रश्न है, आधुनिक सभ्य समाज कार्य कुशलता के लिए किसे आवश्यक मानता है? यानी आधुनिक सभ्य समाज जो है वो कार्य कुशलता के लिए किसे आवश्यक मानता है? श्रम विभाजन, धन विभाजन, जन विभाजन या फिर जाति विभाजन। यानी आधुनिक जो सभ्य समाज है वो कार्य कुशलता के लिए किसको आवश्यक मानता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी श्रम विभाजन। चौथा प्रश्न है, जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी का एक डैश कारण बनी हुई है। यानी जाति प्रथा जो है वो भारत में बेरोजगारी का किस प्रकार एक कारण बनी हुई है? ऑप्शन है प्रत्यक्ष, प्रमुख, यानी ए और बी अर्थात प्रत्यक्ष और प्रमुख दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी ये जो जाति प्रथा है यह भारत में बेरोजगारी की प्रत्यक्ष तथा प्रमुख समस्या बनी हुई है। यानी इसी के कारण कह सकते हैं कि जाति प्रथा के कारण ही भारत में बेरोजगारी बढ़ रही है।
अगला प्रश्न है, मूक नायक क्या है? यानी मूक नायक जो है वो किस प्रकार की अखबार है, पत्रिका है, पुस्तक है या फिर कहानी संग्रह है? तो मूक नायक जो है ये है पत्रिका, यानी आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की मृत्यु कब और कहाँ हुई थी? ऑप्शन है 1956 दिल्ली में, उन्नीस मध्य प्रदेश में, उन्नीस वाराणसी में या फिर उन्नीस सौ उनसठ बिहार में। आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी 1956 दिल्ली में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की मृत्यु हुई थी। सातवां प्रश्न है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म कब हुआ था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म कब हुआ था? 14 अप्रैल 1988 को, 14 अप्रैल उन्नीस सौ नवासी को, 14 अप्रैल उन्नीस सौ अठारह सौ नब्बे को या फिर 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को। यानी किस तिथि को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म हुआ था, ये क्वेश्चन पूछा गया है। आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यावन को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म हुआ था। अगला प्रश्न है, अंबेडकर की दृष्टि में भाईचारे का वास्तविक रूप कैसा होता है? किस प्रकार का होता है भाईचारे का वास्तविक रूप? दूध और शक्कर के मिश्रण की तरह, दूध और पानी के मिश्रण की तरह, तिल और तंदुल के मिश्रण की तरह या फिर पानी और नमक के मिश्रण की तरह। तो अंबेडकर की दृष्टि में भाईचारे का जो वास्तविक रूप है वो होगा दूध और पानी के मिश्रण की तरह, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका किसकी है? यानी किसकी महत्वपूर्ण भूमिका है भारतीय संविधान के निर्माण में? ऑप्शन है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ज्योतिबा फुले, राम गोपालाचारी या महात्मा गांधी। किसकी महत्वपूर्ण भूमिका है संविधान निर्माण संविधान निर्माण में? यानी भारत का जो संविधान था उसके निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका किसकी है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी भीमराव अंबेडकर। उनकी काफी महत्वपूर्ण भूमिका रही है भारतीय संविधान के निर्माण में। अगला प्रश्न है, सभ्य समाज की आवश्यकता है, यानी सभ्य समाज को आज किसकी आवश्यकता है? जाति प्रथा, श्रम विभाजन, अणुबम या दूध पानी की। यानी किस चीज की आवश्यकता है आज सभ्य समाज को? आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी श्रम विभाजन। श्रम विभाजन यानी श्रम का विभाजन होना चाहिए योग्यता के आधार पर, न कि जाति के आधार पर।
अगला प्रश्न है, प्राथमिक शिक्षा प्राप्त करने के बाद अंबेडकर उच्चतर शिक्षा प्राप्त करने के लिए कहाँ गए थे? यानी उन्होंने जब प्राथमिक शिक्षा प्राप्त कर ली थी तो उसके बाद उच्चतर शिक्षा प्राप्त करने के लिए वे कहाँ गए थे? ऑप्शन है इटली, दक्षिण अफ्रीका, न्यूयॉर्क या दक्षिण कोरिया। आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी न्यूयॉर्क। अर्थात प्राथमिक शिक्षा प्राप्त करने के बाद डॉक्टर भीमराव अंबेडकर उच्चतर शिक्षा की प्राप्ति हेतु न्यूयॉर्क गए थे। अगला प्रश्न है, अंबेडकर चिंतन व रचनात्मक रचनात्मकता के लिए प्रेरक व्यक्ति थे। अंबेडकर चिंतन व रचनात्मकता के लिए प्रेरक व्यक्ति थे, यानी उनके लिए कौन प्रेरक व्यक्ति थे? बुद्ध, कबीर, ज्योतिबा फुले या इनमें से सभी। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी इनमें से सभी। अगला प्रश्न है, जाति पाति तोरक मंडल भाषण लाहौर में कब हुआ था? ऑप्शन है 1942 ईस्वी में, 1940 ईस्वी में, 1936 ईस्वी में या फिर 1938 ईस्वी में। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी 1936 ईस्वी में। उस समय लाहौर में, जो कि अब पाकिस्तान में है, जाति पाति तोरक मंडल भाषण हुआ था। अगला प्रश्न है, श्रम विभाजन और जाति प्रथा क्या है? कहानी, भाषण, निबंध या साक्षात्कार। क्या है श्रम विभाजन और जाति प्रथा? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी निबंध है, यह एक निबंध है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित रचनाओं में से कौन सी रचना डॉक्टर अंबेडकर की है? The castes in India, the untouchables who are they, who are Shudras या इनमें से सभी। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की रचनाएं ये सभी हैं, यानी the castes in India, the untouchable who are they, who are Shudras, ये सब क्या है? भीमराव अंबेडकर की रचनाएं हैं। अगला प्रश्न है, आधुनिक सभ्य समाज श्रम विभाजन को आवश्यक क्यों मानता है? यानी क्यों सभ्य समाज श्रम विभाजन को आज आवश्यक मानता है? ऑप्शन है कार्य कुशलता के लिए, भाईचारे के लिए, रूढ़िवादिता के लिए या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कार्य कुशलता के लिए। आधुनिक समाज जो है, आधुनिक सभ्य समाज, ये कार्य कुशलता के लिए श्रम विभाजन को आवश्यक मानता है। अगला प्रश्न है, श्रम विभाजन और जाति प्रथा बाबा पाठ बाबा साहेब के किस भाषण का संपादित अंश है? यानी श्रम विभाजन और जाति प्रथा जो है यह उनके एक भाषण का अंश है या संपादित अंश है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का, उन्हें ही बाबा साहेब कहा जाता था।
ऑप्शन है the castes in India, their mechanism, genesis and development, annihilation of caste या हु इज शूद्राज। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी एनिहिलेशन ऑफ कास्ट। अगला प्रश्न है, अंबेडकर के भाषण एनिहिलेशन ऑफ कास्ट को किसने हिंदी में रूपांतरण किया, यानी किसका हिंदी हिंदी रूपांतरण इसका किसने किया था? ऑप्शन है ललई सिंह यादव, किशोरी लाल, मनोहर वा-, मोहन वाजपेयी या इनमें से कोई नहीं। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी ललई सिंह यादव। इन्होंने भीमराव अंबेडकर का जो भाषण था एनिहिलेशन ऑफ कास्ट, इसका इन्होंने हिंदी रूपांतरण किया था। अगला प्रश्न है, अंबेडकर, अंबेडकर का जन्म, ये डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म किस परिवार में हुआ था? ऑप्शन है ब्राह्मण, क्षत्रिय, दलित या कायस्थ। कैसे परिवार में, किस प्रकार के परिवार में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी दलित, यानी समाज के जो नीचे निचले तबके के लोग आते हैं उन्हीं में से एक परिवार था जिनमें इनका जन्म हुआ था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 20, लेखक को इस युग में कहाँ पर विडंबना दिखाई दिया? जातिवाद में, नारीवाद में, निर्विवाद में या फिर परिवाद में? किसमें लेखक को इस युग में विडंबना दिखाई दी? आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी जातिवाद में, यानी इस युग में ये विडंबना ही है कि अभी भी जाति प्रथा जो है वो कायम है। अगला प्रश्न है, डॉक्टर अंबेडकर के माता का नाम क्या था? उनकी माता का नाम ऑप्शन है रानीबाई, कुंतीबाई, शीलाबाई या भीमाबाई। क्या नाम था डॉक्टर अंबेडकर की माता का नाम? आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी भीमा, भीमाबाई, ये डॉक्टर अंबेडकर की माता का नाम था। अगला प्रश्न है, डॉक्टर अंबेडकर ने पीएचडी की उपाधि कब धारण की, यानी कब उन्होंने ग्रहण की पीएचडी की उपाधि? ऑप्शन है 1920 ईस्वी में, 1918 ईस्वी में, 1916 ईस्वी में या फिर 1914 ईस्वी में। कब उन्होंने प्राप्त की पीएचडी की उपाधि? तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी 1916 ईस्वी में। 1916 में ही उन्होंने यानी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने पीएचडी की उपाधि धारण की। अगला प्रश्न है, लेखक की दृष्टि में विडंबना की बात क्या है? क्या बात है विडंबना की? ऑप्शन है जातिवाद के पोषकों की कमी नहीं है, यानी ऐसे लोग जो जातिवाद को बढ़ावा दे रहे हैं, या फिर जातिवाद के पोषक नगण्य हैं, आर्थिक दृष्टि से जातिवाद उचित है, या जातिवाद लोकतंत्र के विरुद्ध नहीं है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी आज के युग में भी जातिवाद के पोषकों की कमी नहीं है, ये लेखक की दृष्टि में एक विडंबना की बात है।
अगला प्रश्न है, लेखक की दृष्टि में आदर्श समाज कैसा होना चाहिए, किस प्रकार का होना चाहिए? ऑप्शन है जिसमें स्वतंत्रता, समता और भ्रातृत्व का भाव हो, या फिर जिसमें सभी धनी हो, या जिसमें सभी पढ़े लिखे हो, या फिर जिसमें सभी स्वस्थ हो। यानी लेखक की दृष्टि में आदर्श समाज कैसा होना चाहिए? तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी समाज ऐसा होना चाहिए जिसमें स्वतंत्रता, समता और भ्रातृत्व यानी भाईचारे का भाव हो। अगला प्रश्न है, लेखक बेरोजगारी का एक प्रमुख और प्रत्यक्ष कारण किसे मानता है? ऑप्शन है अशिक्षा को, जनसंख्या को, जाति प्रथा को या फिर उद्योग धंधों की कमी को। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी जाति प्रथा को, क्योंकि जाति के आधार पर ही लोगों को काम करने का मौका मिलता है, जिसके कारण या तो उनकी उसमें रुचि न होने के कारण वे उसे अच्छी ढंग से नहीं कर पाते हैं, जिसके कारण बेरोजगारी की समस्या जो है वो काफ़ी बढ़ी है। अगला प्रश्न है, the castes in India their mechanism किन की रचना है? किन्होंने लिखा है the caste in India their mechanism? Option है भीमराव अंबेडकर, राम मनोहर लोहिया, महात्मा गांधी या फिर सुखदेव सुखदेव। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी भीमराव अंबेडकर। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर इन्हें कहा जाता है और इन्होंने the caste in India their mechanism नामक पुस्तक की रचना की है। अगला प्रश्न है, आर्थिक पहलू से भी जाति प्रथा डैश है, यानी आर्थिक पहलू से भी जाति प्रथा किस प्रकार की है? लाभदायक है, हानिकारक है, अनुकूल है या इनमें से सभी है? तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी हानिकारक। कह सकते हैं कि आर्थिक पहलू से भी जाति प्रथा जो है वह हानिकारक होती है। अगला प्रश्न है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म कहाँ हुआ था? महू मध्य प्रदेश, गोरखपुर उत्तर प्रदेश, डुमराव बिहार या दानकुनी पश्चिम बंगाल। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म महू उत्तर प्रदेश में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है, डॉक्टर अंबेडकर ने किस पत्रिका का संपादन किया? किस पत्रिका का उन्होंने संपादन किया था? उज्जवल भारत, उड़ता भारत, बहिष्कृत भारत या फिर पुरस्कृत भारत? आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी बहिष्कृत भारत। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने बहिष्कृत भारत नामक पत्रिका का संपादन किया था। आज के वीडियो का अंतिम प्रश्न और तीसरा प्रश्न, भारतीय संविधान का के निर्माता के रूप में हम किन्हें जानते हैं? किन्हें हम भारतीय संविधान के निर्माता के रूप में जानते हैं? ऑप्शन है महात्मा गांधी, भीमराव अंबेडकर, पंडित जवाहरलाल नेहरू या फिर सुभाष चंद्र बोस। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी भीमराव अंबेडकर। उन्हें ही हम भारतीय संविधान के निर्माता के रूप में जानते हैं। तो चलिए इसी के साथ आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है। मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।